नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bound to education में। मैं बीरबल आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो में। आज हम लोग jharkhand gk के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देखेंगे जो कि आपके आने वाले परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। सारे ही सवाल आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत अधिक महत्वपूर्ण है, तो पूरा वीडियो में अवश्य ही बने रहें। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और आते हैं क्वेश्चन नंबर वन पे। कोल विद्रोह किसके नेतृत्व में संचालित किया गया था? सिंगराय मानकी, गंगा नारायण, लाल बाबा या फिर जात्रा भगत। तो क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सिंगराय मानकी के द्वारा कोल विद्रोह का नेतृत्व किया गया था और कोल विद्रोह का शुरुआत इनके द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन को याद रखेंगे, कोल विद्रोह का नेतृत्व सिंगराय मानकी के द्वारा किया गया था। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A, Singrai Manki. Next question की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, संताल विद्रोह कब हुआ था? 1855 से 56 के बीच में, 1857, 58 में या फिर 1899, 900, 1900 या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर याद रखेंगे, बहुत अधिक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत अधिक बार इसे रिपीट किया जाता है। संताल विद्रोह कब हुआ था? 1855 और 56 में। तो क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर हो जाएगा 1855 से 56 के बीच में संताल विद्रोह हुआ था। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A 1855 to 56। Question number three है, झारखंड के प्रथम ईसाई मिशन गोस्सनर मिशन की स्थापना किस देश के ईसाई दल द्वारा किया गया था? ब्रिटेन, अमेरिका, फ्रांस या जर्मनी। तो झारखंड में जो पहला ईसाई मिशन था, सबसे पहला क्वेश्चन तो आप यही याद रखेंगे कि झारखंड का जो पहला ईसाई मिशन क्या था, गोस्सनर मिशन। इसकी स्थापना किस देश के ईसाई दल के द्वारा किया गया था? ब्रिटेन, अमेरिका, जर्मनी या फिर फ्रांस। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर याद रखेंगे ऑप्शन सी, जर्मनी का जो ईसाई दल था वो झारखंड में आया था और सबसे पहले गोस्सनर मिशन की स्थापना की ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार के लिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C Germany. Next question है क्वेश्चन नंबर फोर, निम्न में से किस व्यक्ति को संथालों का देवदूत के नाम से जाना जाता है? Doctor Andrew Campbell, father G E Gossner, Frederick Watch या फिर ऑप्शन डी है रे जी सी हिटली। तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर हो जाएगा option A doctor Andrew Campbell को कहा जाता है संतालों का देवदूत। ठीक है, तो इसे याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर हो जाएगा option A doctor Andrew Campbell. Next question है क्वेश्चन नंबर फाइव, खरवार आंदोलन कब हुआ था? 1874, 1884, 1886 या फिर 1878। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1874 में खरवार आंदोलन हुआ था। बहुत अधिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्न में से किसे झारखंडी आंदोलन का जनक माना जाता है? जयपाल सिंह, शिबू सोरेन, विनोद बिहारी महतो या फिर जे बार्थोलमन। ठीक है, तो ये बहुत ही अधिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर याद रखेंगे ऑप्शन डी जे बार्थोलमन को माना जाता है झारखंडी आंदोलन का जनक। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, झारखंड का प्रथम अंतरजातीय आदिवासी संगठन है? छोटा नागपुर उन्नति समाज, आदिवासी महासभा, ऑप्शन सी है झारखंड पार्टी या फिर ऑप्शन डी है बिरसा सेवा दल। तो झारखंड का प्रथम अंतरजातीय आदिवासी संगठन कौन सा है? क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा छोटा नागपुर उन्नति समाज जो संगठन बनाया गया था, ये झारखंड का प्रथम अंतरजातीय आदिवासी संगठन था। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए छोटा नागपुर उन्नति समाज। क्वेश्चन नंबर एट है, निम्न में से कौन एक छोटा नागपुर उन्नति समाज से संबंधित नहीं है? टेबले उरांव, जुएल लकड़ा, पोल दयाल या फिर ऑप्शन डी है थियोडोर सुरिन। तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर हो जाएगा थियोडोर सुरिन जो थे ये छोटा नागपुर उन्नति समाज से संबंधित नहीं थे, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option D Theodore Surin. Next question की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, जयपाल सिंह मुंडा द्वारा गठित झारखंड पार्टी नामक संगठन को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? बहुत अधिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। छोटा नागपुर उन्नति समाज, आदिवासी महासभा, अखिल भारतीय झारखंड पार्टी या फिर झारखंड समन्वय समिति। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर याद रखेंगे, आदिवासी महासभा के नाम से जाना जाता था। किसको जाना जाता था इसका नाम याद रखेंगे झारखंड पार्टी, जिसकी जो गठन है वो जयपाल सिंह मुंडा के द्वारा किया गया था। इसे शुरुआती दिनों में आदिवासी महासभा के नाम से जाना जाता था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आदिवासी महासभा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, झारखंड पार्टी के संस्थापक थे जयपाल सिंह, शिबू सोरेन, करिया मुंडा या फिर बाबूलाल मरांडी। तो झारखंडी पार्टी का जो संस्थापक थे याद रखेंगे ऑप्शन ए जयपाल सिंह थे। बहुत अधिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार इस क्वेश्चन को रिपीट किया जा चुका है, तो इसे याद रखेंगे। झारखंड पार्टी के संस्थापक थे option A Jaipal Singh. Question number eleven पे आते हैं, 1952 के बिहार विधानसभा चुनाव में झारखंड पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या था? ठीक है, 1952 में जो बिहार विधानसभा का चुनाव हुआ था उसमें झारखंड पार्टी का चुनाव कौन सा था? रोटी, तीर, धनुष या फिर मुर्गा। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मुर्गा। ठीक है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, झारखंड मुक्ति मोर्चा नामक पार्टी के प्रथम अध्यक्ष थे जयपाल सिंह, शिबू सोरेन, विनोद बिहारी महतो या फिर सूर्य सिंह बेसरा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का करेक्ट आंसर हो जाएगा विनोद बिहारी महतो, जो कि झारखंड मुक्ति मोर्चा नामक पार्टी सबसे पहले बनी थी, उनका प्रथम अध्यक्ष थे विनोद बिहारी महतो। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C Vinod Bihari Mahato. Next question है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, झारखंड आंदोलन में शामिल विभिन्न दलों को एकजुट करने के उद्देश्य से झारखंड समन्वय समिति का गठन किया गया। ठीक है, कब झारखंड समन्वय समिति का गठन किया गया था? 1978, 1987, 1973 या फिर 1989 में। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1987 में झारखंड समन्वय समिति का गठन किया गया था। क्यों? झारखंड आंदोलन में जो भी लोग शामिल थे, जो भी विभिन्न दल शामिल थे, उन सबको एकजुट करने के उद्देश्य थे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1987 में।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, झारखंड क्षेत्र स्वायत्त परिषद का गठन कब हुआ? आठ अगस्त उन्नीस सौ तिरानबे, आठ अगस्त उन्नीस सौ चौरानबे, आठ अगस्त उन्नीस सौ पंचानबे या फिर आठ अगस्त उन्नीस सौ छियानबे। झारखंड क्षेत्र स्वायत्त परिषद का गठन कब हुआ? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आठ अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को। तो इसका करेक्ट आंसर याद रखेंगे ऑप्शन सी आठ अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, झारखंड क्षेत्र स्वासी परिषद का अध्यक्ष कौन था? सुदेश महतो, शिबू सोरेन, विनोद बिहारी महतो या फिर सूरज मंडल। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा शिबू सोरेन। ठीक है, झारखंड क्षेत्र स्वायत्त परिषद का अध्यक्ष कौन था? शिबू सोरेन। इसका करेक्ट आंसर याद रखेंगे ऑप्शन बी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, झारखंड क्षेत्र स्वशासी परिषद का उपाध्यक्ष कौन था? सुदेश महतो, शिबू सोरेन, विनोद बिहारी महतो या फिर सूरज मंडल। झारखंड क्षेत्र स्वशासी परिषद का जो उपाध्यक्ष था वो कौन था? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सूरज मंडल। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, झारखंड राज्य गठन हेतु संसद से पारित बिहार राज्य पुनर्गठन विधेयक 2000 पर किसने अपना हस्ताक्षर कर उसे स्वीकृति प्रदान की? ज्ञानी जैल सिंह, शंकर दयाल शर्मा, ऑप्शन सी है के आर नारायणन या फिर ऑप्शन डी है डॉक्टर ए पी जे कलाम। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा डॉक्टर के आर नारायण ने उसमें हस्ताक्षर किए थे, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C doctor K R Narayanan. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, किस तिथि को, क्वेश्चन नंबर एटीन है, किस तिथि को बिहार राज्य पुनर्गठन विधेयक 2000 पर भारत के राष्ट्रपति द्वारा हस्ताक्षर किया गया, जिसके बाद झारखंड राज्य के गठन का मार्ग प्रशस्त हो गया? ठीक है, उस दिनांक को आपको बताना है जब राष्ट्रपति ने 2000 ईस्वी में झारखंड राज्य पुनर्गठन विधेयक पर हस्ताक्षर किए थे। 25 अप्रैल 2000 को, 2 अगस्त 2000 को, या फिर 25 अगस्त 2000 को, या फिर 15 नवंबर 2000 को। तो क्वेश्चन नंबर 18 का करेक्ट आंसर यह हो जाएगा 25 अगस्त 2000। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 25 अगस्त 2000 को। क्वेश्चन नंबर 19 है, झारखंड राज्य गठन के समय देश के प्रधानमंत्री कौन थे? ये भी बहुत अधिक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इंद्र कुमार गुजराल, मनमोहन सिंह, अटल बिहारी वाजपेयी या फिर एच डी देवगौड़ा। तो क्वेश्चन नंबर 19 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अटल बिहारी वाजपेयी उस समय देश के प्रधानमंत्री थे जब झारखंड राज्य का गठन हुआ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, झारखंड राज्य गठन के समय बिहार का मुख्यमंत्री कौन था? नीतीश कुमार, लालू यादव, राबड़ी देवी या फिर ऑप्शन डी है जीतन राम मांझी। जब झारखंड राज्य का गठन हुआ उस समय बिहार का मुख्यमंत्री कौन था? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का करेक्ट आंसर हो जाएगा राबड़ी देवी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C Rabri Devi.
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, रांची में कैथोलिक गिरजाघर की स्थापना कब हुई? 1909 में, 1910 में, 1911 में या फिर 1912 में? तो रांची में जो कैथोलिक चर्च है इसकी स्थापना हुई थी ऑप्शन ए 1909 में, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1909 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, संविधान सभा में छोटा नागपुर के इनमें से कौन से आदिवासी नेता सदस्य थे? एन ई होरो, जयपाल सिंह, सुशील कुमार बागे या फिर कार्तिक ओरांव। क्वेश्चन नंबर 22 का करेक्ट आंसर हो जाएगा जयपाल सिंह जो थे ये संविधान सभा में छोटा नागपुर के आदिवासी नेता के सदस्य थे। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जयपाल सिंह। आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर 23 पे आते हैं। संथाल परगना क्षेत्र को अति प्राचीन काल में क्या कहा जाता था? नारीखंड, मानवर्जिका, करतासीना या फिर इनमें से कोई नहीं। संथाल परगना जो क्षेत्र है उसको प्राचीन काल में किस नाम से जाना जाता था? क्वेश्चन नंबर 23 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नारीखंड के नाम से जाना जाता था। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 24, सफा होर आंदोलन किस आदिवासी समुदाय से संबंधित है? मुंडा, हो, संताल या फिर खड़िया। ये भी बहुत अधिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सफा होर आंदोलन किससे संबंधित है? क्वेश्चन नंबर 24 का करेक्ट आंसर हो जाएगा मुंडा जनजाति से संबंधित है, तो इसका correct answer option A Munda जनजाति हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, झारखंड के स्वतंत्रता सेनानियों में से प्रथम शहीद होने का गौरव किस सेनानी को प्राप्त है? बिरसा मुंडा, तेलंगा खड़िया, तिलका मांझी या फिर सिद्धू कान्हू। क्वेश्चन नंबर 25 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तिलका मांझी को झारखंड के स्वतंत्रता सेनानियों में प्रथम शहीद होने का गौरव प्राप्त है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन 25 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तिलका मांझी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर झारखंड से संबंधित विभिन्न प्रकार के प्रतियोगी परीक्षाओं की आप तैयारी करते हैं तो bound_to_education चैनल को विजिट कर सकते हैं। वहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट प्लेलिस्ट मिल जाएगा जिसमें आपसे के एग्जाम से संबंधित वीडियोस आप उन प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दे और सामने के बेल के आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि जो भी न्यू वीडियोस अपलोड होंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुँच सके। तो आज के इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं।